हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel MUFT GHARELU DESI GYAN। दोस्तों आज बात करते हैं हम मैरीगोल्ड उर्फ गेंदा के विषय में। गेंदे के फूल का फूलों की दुनिया में एक अपना अलग स्थान है। दोस्तों अनियमित खानपान से हमारे शरीर के अंदर अनेकों प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं। उन्हीं रोगों से लड़ने के लिए गेंदा भी रामबाण का कार्य करता है। पहली वीडियो में दोस्तों मैंने दांत के विषय में तथा छालों के विषय में बताया था। आज मैं आपको बताऊंगा दांत, खाज, खुजली, चर्म रोग व चेहरे पर सफेद निशानों के विषय में कि किस प्रकार से गेंदा हमारे इन सभी रोगों का नाश कर देता है। साथियों यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर कर दें। लाइक करने से मेरे को पैसे नहीं मिलते, बल्कि मेरा मोटिवेशन अप होता है, जिससे कि मेरा मन आपके लिए और अधिक वीडियो बनाने के लिए करता है। साथियों यदि पहली बार आप मेरे यूट्यूब चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं। जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। साथियों शुरू करते हैं गेंदे के फूल के फायदे। साथियों जिन व्यक्तियों के चेहरे पर सफ़ेद सफ़ेद दाग धब्बे के निशान है, कील मुहासे है, यदि वो व्यक्ति गेंदे के फूल एक चम्मच की मात्रा में एलोवेरा जेल और एक चम्मच की मात्रा में शहद को लेकर उन्हें अच्छी प्रकार से पीसकर या किसी भी मिक्सी या अन्य माध्यम से पीसकर अपने चेहरे पर रात्रि को सोते समय लगाते हैं तो वह अपने चेहरे से एक सप्ताह के अंदर कील मुहासे सफ़ेद दाग धब्बों को बिल्कुल जड़ से समाप्त कर सकता है। यह आपके लिए बहुत ही रामबाण का कार्य करता है। साथियों बात करते हैं दाद के विषय में। जिन व्यक्तियों को दाद की समस्या, पुराने से पुराना दाद है, यदि वो व्यक्ति गेंदे की जड़ को निकालकर उसे जड़ को अच्छी प्रकार से घिसकर उस जड़ से निकलने वाले अर्क का यदि अपने दाद वाले स्थानों पर लेप करता है, उस पर उस रस को लगाता है, तो वह तीन से चार दिन में ही उसके पुराने से पुराने दाद को बिल्कुल जड़ से समाप्त कर सकता है। यह उनके लिए रामबाण का कार्य करता है। साथियों बात करते हैं खाज और खुजली के विषय में। जिन व्यक्तियों को खाज खुजली है, यदि वो व्यक्ति गेंदे की पत्तियों को लेकर उनको अच्छी प्रकार से पीसकर फिर उन्हें कपटछन करके उस पत्तियों से निकलने वाले अर्क को किसी पात्र या बर्तन में रख ले तथा सूर्य की धूप के सामने बैठकर उस रस को अपने शरीर पर उसका लेप लगाते हैं और एक घंटे तक धूप में बैठे रहते हैं, तो वह उनके पुराने से पुराने खाज और खुजली की समस्या से बिल्कुल निजात देता है। उनके खाज और खुजली कभी जीवन में हो ही नहीं सकते। इस प्रकार से उनको जड़ से समाप्त कर देता है। बात करते हैं चर्म रोग के विषय में। किसी भी प्रकार का चर्म रोग हो या कुष्ठ रोग हो, यदि हम गेंदे की पत्ती, फूल और जड़ को लेकर उन्हें अच्छी प्रकार से उबालकर पानी से फिर उस पानी से नहाते हैं जिस पानी में हमने उसे उबाला है, तो वह हमारे हर प्रकार के कुष्ठ रोग व चर्म रोग को जड़ से समाप्त कर देता है। धन्यवाद साथियों। यदि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।